Hello dear friends, welcome to exam Guru ji. So आज हम हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का जेई का जो एग्ज़ाम हुआ था सोलह में 2016 में, उसको डिस्कस कर रहे हैं। ये एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में आपका एग्ज़ाम हुआ था आफ्टरनून सेशन का। सो, चलिए हम शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो। तो देखिए जो क्वेश्चन पूछा गया है कि limiting value of depth of neutral axis for F E दो सौ पचास grade of steel based on the assumption is. F E दो सौ पचास के लिए क्या होता है लिमिटिंग वैल्यू जो होती है न्यूट्रल एक्सिस की? तो जीरो पॉइंट फिफ्टी थ्री जो होती है ये होती है एफ ई दो सौ पचास के लिए। फोर्टी एट जो होती है वो चार सौ पंद्रह के लिए होती है और फोर्टी सिक्स जो होती है ये पाँच सौ के लिए होती है। यहाँ पे फोर्टी सेवन दिया लेकिन सिक्स होती है। नेक्स्ट वन क्या बोल रहा था, maximum compressive strain in concrete in axial compression is taken as. अब इस तरह के दो क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं। कैसे? Maximum compressive strain in concrete in axial compression में या फिर इन बेंडिंग कंप्रेशन में। सो दो क्वेश्चन हमारे बन चुके हैं, bending compression and axial compression, यानी कि डायरेक्ट कंप्रेशन एक्सियल कंप्रेशन एक ही बात है। तो दो क्वेश्चन यहाँ पे बन जाते हैं। अगर हम जैसा कि क्वेश्चन में पूछा गया है एक्सियल कंप्रेशन के लिए, तो हमारा आंसर ये आंसर हो जाएगा थर्ड जीरो पॉइंट दो जीरो दो, ये एक्सियल कंप्रेशन के लिए होता है। लेकिन बेंडिंग कंप्रेशन के लिए हमारा आंसर जीरो पॉइंट दो जीरो थ्री फाइव होता है। ये दोनों चीज़ें आपको याद रखनी पड़ेगी क्योंकि यहाँ से कंफ्यूज करके आपको क्वेश्चन जो है वो पूछा जाता है, तो इसका आप खास ध्यान रखिए, क्वेश्चन बन सकता है। अगला देखिए हमारे पास क्वेश्चन क्या आपको पूछा गया है, the section is called over reinforced section when. Section जो होता है उसको हम ओवर रेनफोर्स बोलते हैं कौन सी कंडीशन में? जब हमारा एक्स यू जो होता है वो एक्स you max से ज़्यादा होता है। एक्स यू जो होगा वो एक्स you max से ज़्यादा होगा तब हम उसको ओवर रेनफोर्स सेक्शन बोलेंगे। लेकिन जब हमारा एक्स यू जो होता है वो लेस देन होता है एक्स you max से, तब हमारा अंडर रेनफोर्स सेक्शन होता है। और जब हमारा एक्स you equal होता है एक्स you max, तब ये बैलेंस सेक्शन बनता है। सो ऑप्शन सेकंड हमारा greater than X U max over reinforce correct answer होगा। अगला जो क्वेश्चन पूछा गया है कि how much the weight of footing is assumed to the axial load on column. How much the weight of footing, footing या फिर फाउंडेशन का जो वेट एज्यूम किया जाता है वो दस परसेंट होता है ऑफ the column load या फिर ऑफ the wall load.
इसलिए वन हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए। अगला क्या बोल रहा था, area of footing is depend on. Area of footing जो होता है वो डिपेंड्स करता है कि हमारा भाई एलोएबल वेयरिंग प्रेशर जो है कैसा है, इस पर डिपेंड करता है। अगला जो क्वेश्चन पूछा गया है कि minimum anchorage value of anchorage length of bar in standard 90 degree bend is equal to, minimum anchorage length of bar in standard 90 degree bend is equal to. हमारे पास यहाँ पे चार कंडीशन होती है, एक 45 डिग्री का बेंड बनता है, एक 90 का बेंड बनता है, एक 135 का बेंड बनता है, एक 180 का बेंड बनता है। तो उसके लिए जो एनकरेज वैल्यू होती है 45 के लिए चार डाया होती है, 90 के लिए एट डाया होती है एंड 135 के लिए 12 डाया होता है एंड 180 के लिए सिक्सटीन डाया होता है। तो 90 के लिए पूछा है तो हमारा एट डाया आंसर होगा, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन में नहीं दिया गया है तो बोर्ड वालों ने इसको आंसर सही माना है, तो हम भी इसको ही मानते हैं क्योंकि बोर्ड ने माना है तो भाई हम इसको मानेंगे, क्योंकि नियर बाय ऑप्शन तो हमारा सिक्स बनता है, लेकिन ये एनकरेज की वैल्यू नहीं होती है। तो जो वैल्यू होती है हमें उन्हीं में से आंसर लगाना होता है, तो हमारा आंसर ये फोर डाया आंसर हो जाएगा। वैसे जो वैल्यू मैंने आपको बताई है उनको भी आप याद रखिए क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन हमारा बन सकता है। सो, अगला क्वेश्चन देखिए, अगर आप हरियाणा जेई की तैयारी कर रहे हैं, सो यहाँ पर मैंने जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, अप्रोक्सीमेट हमने बारह या फिर तेरह क्वेश्चन जो है वो डिस्कस कर लिए हैं। तो हमने ये देखा है कि भाई ये क्वेश्चन जो है बार बार पूछा जाता है कि the minimum what is the dimension of A four size drawing sheet. Drawing sheet या फिर पेपर का साइज, ए फोर जो पेपर होता है उसका साइज होता है, उसकी डिमेंशन हमें बतानी है, साइज बताना है। तो ए शून्य से शुरू होता है, ए फाइव तक होता है। तो हमसे भाई ए शून्य की भी पूछी गई है, one two three four five, ये सारी पूछी गई है डिमेंशन इन सभी की। तो इस क्वेश्चन को आप हल्के में मत लेना क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगा मुझे हरियाणा जेई के लिए। सो देखिए ए फोर का साइज़ पूछा है ड्राइंग शीट का, तो उसका जो साइज़ होता है वो होता है 210 से लेकर ये एम एम में। साइज़ वही एम एम में मिलीमीटर में ही होता है, लेकिन ये साइज़ होता है 210 297। तो 297 इंटू टू टेन एक ही बात है भाई, उल्टा भी लिखेंगे तो भाई आंसर तो वही होगा।
सो ये साइज़ होता है। सबसे बड़ा किसका होता है? ए शून्य। ए जीरो जो होता है इसका साइज़ सबसे बड़ा होता है, सबसे बड़ा इसका साइज़ होता है। ये चीज़ आप याद रखिए क्योंकि इसका साइज़ जो होता है, अ, ten cent, ten point, sorry, eleven point होता है, eleven point one eight centimetre में साइज बता रहा हूँ, वैसे मिलीमीटर में बनाऊंगा तो ये हमारा साइज़ जो बनेगा वो ये साइज़ बनता है ए शून्य का। सबसे कम जो होता है वो ए फाइव का होता है, तो ए फाइव का होता है one four eight into two one zero M M, ये साइज़ होता है ए फाइव का। दोनों का साइज़ इंपॉर्टेंट है मेरे हिसाब से क्योंकि ये मिनिमम और, उम, मैक्सिमम का चक्कर है इसलिए। अगला क्या बोल रहा है, give the full form of C S. C S क्या होता है? Cross section, cross section of beam, cross section of column, cross section of फलाना ढमकाना। तो ये सी एस जो होता है हमारी इंजीनियरिंग में यही रोल प्ले करता है। अगला क्या बोल रहा है, what is the minimum, uh, size of drawing room. Drawing room का मिनिमम साइज जो होता है वो सोलह स्क्वायर मीटर का होता है। और जो भाई अगर आप हरियाणा जेई की तैयारी कर रहे हैं तो आपको ये साइज़ वाला जो है इसको भी याद करना पड़ेगा। साइज़ चाहे डोर का हो, विंडो का हो, अ, या फिर, उम, अ, क्या ड्राइंग रूम का हो, बाथरूम का हो, सभी के साइज़ आपको पता होने ज़रूरी है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बार-बार पूछा जा रहा है। डायमेंशन वाला, पेपर साइज का, साइज़ वाला, ये सारे चीज़ आप याद रख लीजिए भाई। एंड फुल फॉर्म, इस पर खास ध्यान रखिए क्योंकि तीन चार नंबर यही है, क्योंकि यहाँ से अगर छूट गया तो भाई आपकी खैर नहीं। अगला देखिए, what are the minimum value of rise and tread for residential building, कितना होता है। अब ये वाला क्वेश्चन भी वेरी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये भी, अ, हरियाणा जे में कॉमन क्वेश्चन है, बार-बार यही क्वेश्चन जो है वो पूछा जाता ही रहता है। सो देखिए, अ, क्या बोल रहा है, minimum value of rise and tread for residential building. Residential building की अगर हम बात करेंगे तो वो एक सौ साठ एम एम एंड दो सौ पचास होता है रेजिडेंशियल बिल्डिंग के लिए। लेकिन हम बात करेंगे पब्लिक बिल्डिंग की। पब्लिक बिल्डिंग जैसे कि थिएटर, थिएटर हो गया, कॉलेज हो गया, बैंक हो गया, क्योंकि ये पब्लिक है, पब्लिक, अ, बिल्डिंग होती है, तो इसका जो साइज़ होता है ये भी आपको पता होना चाहिए कि इसका साइज़ कितना होता है। इसके दो साइज़ होते हैं, एक साइज़ होता है, अ, two seventy, अ, into one fifty M M, two seventy या फिर वन फिफ्टी होता है, अ, राइज एंड ट्रेड का साइज़। एंड अगर हम, अम, दूसरे साइज़ की बात करेंगे तो वो होता है one forty three hundred M M. यहाँ पर मैंने उल्टा लिख दिया है, डेढ़ सौ, अ, इंटू टू सेवेंटी होना था, चलो कोई बात नहीं, लेकिन चलेगा। तो ये दो साइज़ होते हैं पब्लिक बिल्डिंग के लिए। लेकिन हम बात करेंगे जो कमर्शियल बिल्डिंग होती है उनकी बात करेंगे तो उनके लिए होता है one ninety two two fifty.
साइज़ होता है इंडस्ट्रियल बिल्डिंग के लिए। सो दोनों साइज़ को आप याद रखिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन भी मुझे इंपॉर्टेंट लगा भाई, क्योंकि यहाँ पर हमसे क्या पूछ रहा है, give the size of door for main room. Door के साइज जो होते हैं वो तीन तरह के साइज होते हैं, लेकिन तीन तरह के इसलिए होते हैं क्योंकि भाई एक हमें क्या होता है कि मेन रूम में प्रोवाइड करना पड़ता है एंट्रेंस में, फिर स्टोर वगैरह होते हैं, बाथरूम वगैरह, किचन वगैरह होते हैं, तो इसलिए तीन साइज़ हमारे बन ही जाते हैं। तो जैसा कि यहाँ पर हमसे पूछा गया कि मेन रूम के लिए, तो मेन रूम हो गया हमारा, लिविंग रूम हो गया, ड्राइंग रूम हो गया, बेडरूम हो गया, इन सभी के लिए हमारा साइज़ ये वाला होता है 1.2 इंटू टू पॉइंट वन। अगर एम एम में वैल्यू कन्वर्ट करेंगे तो 1200 इंटू इक्कीस सौ। अगर आपने इंजीनियरिंग ड्राइंग की होगी तो आपको ये साइज़ पता ही होगा कि बारह सौ इक्कीस सौ, हाँ भाई हमने किया था। एंड दूसरा जो साइज़ होता है वो होता है एक हज़ार इंटू इक्कीस सौ, एम एम में बता रहा हूँ मैं, मीटर में बताऊंगा तो एक metre into two point one metre. तो ये साइज़ कहाँ पर आप यूज करते हैं, हमारा भाई ड्राइंग रूम के लिए, बेडरूम के लिए, स्टोर के लिए। भाई ड्राइंग के लिए भी ये साइज़ भी आप यूज कर सकते हैं, बेडरूम के लिए भी यूज कर सकते हैं, लेकिन ये वाला साइज़ जो है ऑप्शन वाला, ये मेन रूम होता है, जो मेन एंट्रेंस होता है रूम के लिए, मेन एंट्रेंस रूम के लिए जो होता है, लिविंग रूम के लिए होता है, हमारे ड्राइंग रूम के लिए होता है। लेकिन सिंपली अगर आप ड्राइंग रूम अलग से बनाना चाहते हैं, एक अलग आप बेडरूम बना रहे हैं, तो उसके लिए साइज़ ये वाला भी आप यूज़ कर सकते हैं। एक और साइज़ होता है, वो होता है point nine into one point nine metre. ये जो होता है किचन बाथरूम के लिए होता है, किचन बाथरूम के लिए ये वाला साइज़ होता है। ऐसा ही भाई विंडो के लिए भी साइज़ होता है, वेंटिलेटर के लिए भी साइज़ होता है। तो ये सारी चीज़ें आप ध्यान में रखिए क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन हमारा बन सकता है। अगला क्या बोल रहा है कि number of step in a single flight should not be more than. Number of step जो होते हैं वो कितने से ज़्यादा नहीं होने चाहिए, कितने से कम नहीं होने चाहिए। मोस्ट कॉमन क्वेश्चन, बार बार पूछा जाएगा, आपको पता होना चाहिए। सो तीन से कम नहीं होने चाहिए, बारह से ज़्यादा नहीं होने चाहिए, तीन से बारह। Should not be less than तीन step, should not be greater than बारह स्टेप। तो मिनिमम तीन, मैक्सिमम बारह, तो यहाँ पे बारह हमारा आंसर हो जाएगा। सो, वैसे यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे कि पिच जो होती है वहाँ से भी हमने पिछले वीडियो में इस क्वेश्चन को डिस्कस किया था कि पिच, उसकी पिच जो होती है स्टेयर के लिए वो पच्चीस से लेकर चालीस डिग्री की होती है। अच्छी जो स्टेयर होती है, एंगल ऑफ इंक्लाइनेशन उसको बोलते हैं, पिच जो होती है। पिच is also noun हो सकता है कि क्योंकि आल्सो नाउन से भी हरियाणा जेई से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो पिच जो होती है स्टेयर के लिए is also known as slept, S L E P T, slept बोला जाता है पिच को। तो ये भी आप याद कर लीजिए क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन हमारा बन सकता है। तो भाई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वैसे ही जो स्टेयर होती है वहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं, सो ये भी आपको पता होना चाहिए। कई लोगों को ये हो सकता है कि आपको अगर एग्ज़ाम में डायमीटर भी दिया हो सकता है कि भाई जो पिच होती है वो कैसी आपको दिखती है, पिच का डायग्राम होता है तो वो 25 40 कहाँ कैसे होनी चाहिए। सो जैसा कि मैं आपको यहाँ पे डायग्राम से बताता हूँ कि भाई पिच कैसी हो सकती है। जैसे कि आ, ये मान के चलो कि आपका क्या है, ट्रेड है, ये क्या है, राइज़र है। अब ये ट्रेड है, ये राइज़र है, इसी तरह से चलता जाएगा। सो ये जो नोज़ है हमारी और ये जो नोज़ है, अब इन दोनों को हम ऐसे मिलाएंगे, ऐसे ऐसे सारे नोज़ मिलते जाएंगे, नोजिंग नोज़ जो होती है। सो ये जो एंगल बनता है, ये वाला एंगल जो बनता है, इसको बोलते हैं पिच। 25 40, ये इतनी वैल्यू होनी चाहिए इसके लिए। इसको पिच एंगल बोला जाता है, पिच बोला जाता है, स्लेप्ट बोला जाता है, एंगल ऑफ इंक्लाइनेशन बोला जाता है। तो ये चीज़ भी आप याद रखिए। और दो तीन क्वेश्चन और मैं स्टेयर से बता दूं आपको कि भाई हैंड रूम जो होता है वो must not be less than 2.05 metre. कई जगह 1 भी होता है, 2.1 होता है कई जगह, तो इस वैल्यू से कम नहीं होना चाहिए हैंड रूम जो होता है। हेड रूम होता है, वैसे हैंड रूम नहीं होता है, हेड रूम होता है। तो हेड रूम जो होता है मस्ट बी 2.05 मीटर से कम नहीं होना चाहिए। एंड जो विड्थ होती है स्टेयर के लिए, डोमेस्टिक बिल्डिंग के लिए, वो कितनी होती है, 90 सेंटीमीटर होती है। पब्लिक बिल्डिंग के लिए जो विड्थ होती है स्टेयर की वो 1.5 मीटर होती है। और एक एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है कि विड्थ जो होती है लैंडिंग की, लैंडिंग की जो विड्थ चौड़ाई होती है वो should not be less than width of stair, width of stair से कम नहीं होनी चाहिए लैंडिंग की विड्थ। ये भी एग्जाम में क्वेश्चन मैंने देखा है हरियाणा के जेई में। तो भाई इतनी जानकारी मैं आपको दे रहा हूँ, तो आपका भी कुछ है भाई कि हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए फटाफट से, वीडियो को शेयर भी करो यार अपने दोस्तों के साथ। अगला क्या बोल रहा था, amount of time by which particular activity can be delay without causing any effect on the completion period of the project is known as total float. हम उसको टोटल फ्लोट बोलेंगे। अगला देखिए, dash in an offer in writing for executing certain specified work is tender.
नेक्स्ट देखिए, the slope use for indicating the rate of increase और decrease in the cost of the activity per unit decrease in time, cost slope हम उसको बोलेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, the minimum size of fillet weld is. Fillet weld का जो साइज होता है भाई वो डिपेंड्स करता है थिकनेस जो होती है हमारे जो कनेक्टेड मेंबर होता है उसकी, यानी कि थिकनेस ऑफ थिकर मेंबर जो कनेक्ट होता है उस पर डिपेंड करता है कि भाई उसकी थिकनेस कितनी है, थिकर मेंबर जो कनेक्ट किया हुआ है उसकी थिकनेस कितनी है, उस पर हमारा साइज जो होता है फिलेट वेल्ड का डिपेंड करता है। जैसे कि हमारे अगर थिकनेस जो है मेंबर की थिकर वो 10 है या फिर 10 से कम है तो मिनिमम साइज जो होगा फिलेट वेल्ड का वो 3 होगा। जो मैंने आपको बताया था कि डिपेंड करने वाली बात, इसको भी आप याद कर लीजिए। और 10 से 20 है हमारा साइज मेंबर का तो 5 एम एम होगी। 20 से 32 है भाई, उस केसेस में हमारा 6 होगा। अगर हमारी वैल्यू 32 से ज़्यादा है, 50 तक है, तो 8 एम एम होती है फिलेट वेल्ड का साइज। तो मिनिमम साइज हमारा 3 से शुरू होता है, 8 तक जाता है। सो 3 यहाँ पे दिया है ऑप्शन 1 में, ये हमारा आंसर हो जाएगा। अगले देखिए, for angle single angle the limiting width to thickness ratio for semi compact section should be less than 15.7। Next one देखिए, if the height of the object surrounding the structure is between 1.5 to 10 metre what will be the category of structure. तो 1.5 से 10 मीटर जो होती है स्ट्रक्चर हाइट, तो वो कैटेगरी 2 में आता है। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, which type of structure is propeller cantilever. Propeller cantilever जो होता है उसमें डिग्री ऑफ इनडिटर्मिनेसी जो होते हैं वो 1 होती है, तो ये इनडिटर्मिनेट स्ट्रक्चर होता है। क्योंकि मैंने 1 जो बताया प्रोपेलर कैंटिलीवर जो होता है उसके पास एक डिग्री ऑफ इनडिटर्मिनेसी होती है। यहाँ से भी क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है भाई। एक होता है डिटर्मिनेट स्ट्रक्चर, दूसरा होता है इनडिटर्मिनेट स्ट्रक्चर। तो दोनों से एग्जाम में क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं, तो दोनों के बारे में आपको पता होना चाहिए कि भाई कौन जो होता है इनडिटर्मिनेट है, कौन सा डिटर्मिनेट स्ट्रक्चर होता है। सबसे पहले हम डिटर्मिनेट स्ट्रक्चर की बात करेंगे। तो डिटर्मिनेट स्ट्रक्चर जो होता है उसका एग्जाम्पल होता है simply supported beam and three hinged arch. Three hinged arch जो होती है वो होता है। अब हम इसकी डेफिनेशन पर आते हैं।
सिंपली डिटर्मिनेट जो होता है तो इसकी जो डेफिनेशन होती है is one in which the reaction and internal force can be determine, उसको हम डिटर्मिनेट, स्टैटिकली डिटर्मिनेट स्ट्रक्चर बोलते हैं। तो इसके एग्जाम्पल भी मैंने आपको बताए हैं थोड़े बहुत, जैसे कि सिंपली सपोर्टेड बीम हो गया, थ्री हिंज्ड आर्क हो गई, फिक्स बीम हो गया, ओवर हैंगिंग बीम हो गया, डबल ओवर हैंगिंग बीम हो गया, कॉन्टीन्यूस बीम हो गया एंड कैंटिलीवर बीम हो गया। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि भाई जो इनडिटर्मिनेट होता है उसके क्या-क्या होते हैं। एक तो मैंने आपको बता दिया कि प्रॉपर कैंटिलीवर हो, कैंटिलीवर होता है, दूसरा टू हिंज्ड आर्क होती है, इसका एग्जांपल। दोनों ही इंपॉर्टेंट है मेरे हिसाब से भाई, क्योंकि यहाँ दोनों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, who introduce moment distribution method. Moment distribution method जो है वो इसने दिया है, ऑप्शन सेकंड। अगला देखिए, what is the angle between planes carrying maximum shear stress and plane carrying maximum direct stress, तो 45 डिग्री होता है एंगल जो होता है। नेक्स्ट वन देखिए, the longitudinal stress is also called as, longitudinal stress जो होता है is also known as lateral strain. Tensile stress और compressive stress is also known as longitudinal stress. Tensile stress हो गया या फिर कंप्रेसिव स्ट्रेस हो गया is also known as longitudinal stress and longitudinal stress is also called lateral stress. ये दोनों चीज़ें आप याद रखिए क्योंकि यहाँ दोनों से क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं। टेंसाइल का क्या मीनिंग होता है? टेंसाइल का ये मीनिंग होता है कि मटेरियल जो होता है वो अंडर टेंशन में होता है and there are force acting on it, and उस, उस मटेरियल के ऊपर फोर्स लग रही होती है, जिससे क्या होता है कि हमारा मटेरियल जो होता है वो स्ट्रेच हो जाता है, स्ट्रेच हो जाएगा। एंड कंप्रेशन, कंप्रेशन का क्या मीनिंग होता है? कंप्रेशन के ऊपर भी हमारा कोई फोर्स लग रही होती है, उससे क्या होता है कि हमारा मटेरियल जो होता है वो कंप्रेस हो जाता है। तो एक ही बात है भाई, लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में ही उसको बोला जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, क्वेश्चन क्या बोला कि moment of inertia of a triangle about base is. अब ये क्वेश्चन दोनों ही इंपॉर्टेंट है मेरे हिसाब से, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन।
So moment of inertia of triangle about base is base B and height H. ऐसे भी एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। तो बी एच क्यूब ओवर बारह, बी एच क्यूब ओवर बारह, कहने का मीनिंग यह है कि B into H into H into H, क्योंकि एच जो है वो तीन बार आ रहा है तो B into H cube over बारह, ये हमारा इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा। एक के लिए थर्टी सिक्स भी होता है, तो ये हमने हरियाणा जेई में ही डिस्कस किया कि भाई एच क्यूब ओवर थर्टी सिक्स किसके लिए होता है, तो इसको भी आप देख लीजिएगा। अगला देखिए, very long column fail. Long column जो होता है भाई बकलिंग की वजह से फेल होता है, क्रशिंग की वजह से हमारा शॉर्ट कॉलम फेल होता है, इन दोनों की वजह से जो होता है वो मीडियम कॉलम फेल होता है, मीडियम कॉलम। नेक्स्ट देखिए, which of the following is a box compound. इन चारों में से बॉक्स कंपाउंड जो होता है वो ट्री कैल्शियम एल्यूमिनेट होता है, ट्री कैल्शियम एल्यूमिनेट। इसका हीट ऑफ हाइड्रेशन सबसे ज़्यादा होता है आठ सौ पैंसठ जूल पर ग्राम या फिर कैलोरी। इस हीट ऑफ हाइड्रेशन इसका इतना होता है, पानी के साथ इमीडिएटली रिएक्ट करता है, इसका स्ट्रेंथ में कोई भी योगदान नहीं होता है। चौबीस घंटे के अंदर अंदर ये अपना काम शुरू और ख़त्म भी कर देता है। अल्टीमेट स्ट्रेंथ तो आपको पता है कि कौन देता है। अगला देखिए, the which process is not use in manufacturing of concrete. Manufacturing के लिए बैचिंग होता है। बैचिंग दो तरह की होती है, weight batching, volume batching. Mixing भी होता है, तीनों इन प्रोपोर्शन जो होते हैं उनको मिक्स करना होता है, उसके बाद ट्रांसपोर्ट करना है फॉर प्लेसिंग के लिए, रिमूविंग नहीं होती है। नेक्स्ट देखिए, tacheometry survey is is a branch of. Tacheometry survey जो होता है वो एंगुलर सर्वे की एक ब्रांच है। नेक्स्ट देखिए, for longer distance the stadia rod may be graduated in one centimetre. Next देखिए, in which system of tacheometry stadia hair is fix at constant distance, fix hair method से। नेक्स्ट देखिए, the size of offset rod is. अब ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ऑफसेट रोड से क्वेश्चन पूछा गया है। सबसे पहले हम यहाँ पे बात करते हैं ऑफसेट, सिंगल ऑफसेट की अगर हम बात करेंगे। ऑफसेट जो होते हैं दो तरह के होते हैं, परपेंडिकुलर ऑफसेट, ऑब्लिक ऑफसेट। नाम सुना होगा, perpendicular offset and oblique offset. Perpendicular offset जो होता है वो राइट एंगल जो होती है उसको सेटअप कर सकता है चेन लाइन पर, लेकिन ऑब्लिक नहीं कर सकता है। सो ये चीज़ आपको पता होना ज़रूरी है। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करेंगे कि भाई ऑफसेट जो होते हैं वो दो तरह के होते हैं, short offset and long offset. दोनों चीज़ों को याद रखिए, शॉर्ट एंड लॉन्ग ऑफसेट। अब जो शॉर्ट ऑफसेट होता है उसकी लेंथ जो होती है वो पंद्रह मीटर से कम होती है, लेकिन लॉन्ग की पंद्रह मीटर से ज़्यादा होती है।
ये जितने भी पॉइंट्स मैंने आपको ऑफसेट से बताए हैं इसको आप अच्छी तरह से अपने दिमाग में बैठा लो, क्योंकि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये ऑफसेट वाले। अब हम यहाँ पे बात करते हैं भाई ऑफसेट रोड की। Offset rod is same ranging rod. Ranging rod का नाम सुना होगा, तो ये सेम ही होती है ऑफसेट रोड जो होती है रेंजिंग रोड के मुकाबले। दोनों का काम एक ही जैसा होता है, लेकिन ऑफसेट रोड जो होती है वो सिर्फ तीन मीटर लंबी होती है। तो ऑप्शन वन हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। अगले देखिए, the most useful compass in compass survey is. Compass survey में जो कंपास होता है मोस्ट यूजफुल वो प्रिज्मेटिक कंपास ही होता है। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिए। अगला देखिए, which material is not used in pile. Pile के लिए आप टिम्बर यूज कर सकते हैं, स्टील भी यूज कर सकते हैं, सैंड भी यूज करेंगे, लेकिन क्ले यूज नहीं करेंगे भाई पाइल के लिए। नेक्स्ट देखिए, which method is use not use to improve bearing capacity of soil. Bearing capacity आपको इंप्रूव करनी है तो कंपैक्शन करेंगे तब हो जाएगी, कन्फाइनिंग से भी हो जाएगी, ग्राउटिंग से भी हो जाएगी, लेकिन हैमरिंग से नहीं होगी। तो हैमरिंग इज गलत ऑप्शन। नेक्स्ट देखिए, concrete can be pumped up to a height of. So pump, pumped, pumped पूछा है तो, तो pumping of concrete through steel की पाइपलाइन से is one of the successful method of transporting concrete. ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सो भाई आपको जब मल्टी स्टोरिंग की बिल्डिंग है आपके पास, या फिर आप टनल में काम कर रहे हैं, या फिर ब्रिज है जहाँ पर आदमी जो है कंक्रीट को ले नहीं जा सकते हैं, तो उस केस में आप पंप का यूज करते हैं। ये स्टील का बना हुआ होता है, एक पाइप होती है, उसके थ्रू आप पंपिंग करके कंक्रीट को पहुंचा सकते हैं। सो नॉर्मली जो होती है, अगर हम हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस की बात करेंगे, अगर आपको कंक्रीट जो है हॉरिजॉन्टल यानी कि प्लेन, जैसे कि रोड होती है ना इतनी लंबी है भाई, वहाँ पर आपको ग्राउंड में पंप करना है तो 400 मीटर तक वो कंक्रीट को पहुँचा सकता है, 400 मीटर तक। लेकिन जब बात आती है वर्टिकल की, यानी कि हाइट की बात आती है, तो वो सिर्फ 80 मीटर तक ही पंप कर सकता है, कंक्रीट को पहुँचा सकता है। तो हाइट के बारे में पूछा है, यानी कि वर्टिकल के बारे में पूछा है, तो 80 मीटर हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। एग्जाम में हो सकता है कि पंप से एक और क्वेश्चन पूछा जाए कि भाई द पंप कैपेसिटी जो होती है उसकी रेंज कितनी होती है। पंप कैपेसिटी की रेंज होती है 15 से लेकर 150 मीटर क्यूब पर आवर होती है। 150 क्यूबिक मीटर पर घंटे इतना पंप कैपेसिटी होती है कंक्रीट को पंप करने की, 15 से 150। तो देखिए कितनी पंप करने की कैपेसिटी होती है।
अगला देखिए, the quantity of available surface water are depends upon rainfall. Quantity of available surface water जो होता है वो डिपेंड्स करता है रेनफॉल पर, रेनफॉल कितना होता है। Next the value of depression head respect to critical depression head is एक बटे तीन। Thickness of the gravel casing provided in gravel pack tube well is दस से बीस एम एम होती है, दस से बीस एम एम। और नेक्स्ट देखिए, run off is a part of, run off जो होता है वो प्रिसिपिटेशन का पार्ट होता है, रन ऑफ प्रिसिपिटेशन का पार्ट होता है। अगले देखिए, the run off according to the Binney's percentage for सात सौ M M annual rainfall is twenty five percent. Next give the S I unit of surface tension, newton per metre होता है। Specific volume and specific mass density is inversely proportional होते हैं दोनों। First public railway was laid in, पहली जो पब्लिक रेलवे थी वो ब्रिटेन में बिछाई गई थी। हम्प यार्ड जो होता है एक मार्शलिंग यार्ड होता है। फुल फॉर्म एसएसडी की स्टॉपिंग साइड डिस्टेंस होती है। नेक्स्ट देखिए, in road estimation the estimate quantity of earth work is equal to, road estimating जब आप करते हैं तो क्वांटिटी जो होती है अर्थ वर्क की वो चार मेथड से आप कर सकते हैं। चारों मेथड में क्या होता है, क्रॉस सेक्शनल एरिया होता है इनटू लेंथ होती है। So sectional area into length हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा था, nominal size of standard modular brick. Modular brick जो होती है उसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, nominal and standard. Nominal size जो होता है वो ट्वेंटी ब्रिक मोटार होता है। नेक्स्ट देखिए, the agri argillaceous rock are made from, argillaceous जो होती है A for argillaceous, A for alumina and clay की बनी हुई होती है। एल्यूमिना या फिर क्ले एक ही बात है, यहाँ पे क्ले दिया है एल्यूमिना नहीं दिया है तो हम इसको ही मानेंगे। सिलिसिस जो होती है सिलिका या फिर सैंड की बनी हुई होती है। तो ये मैंने आपको ट्रिक भी बताई हुई है कई बार अपनी वीडियो में। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि which of the following test is not use for the building stone. Building stone के ऊपर जो टेस्ट किया जाता है वो हार्डनेस टेस्ट होता है, क्रिस्टलाइन टेस्ट होता है, एसिड टेस्ट होता है, लेकिन कलर टेस्ट नहीं किया जाता। कलर से हमें कोई लेना देना नहीं है भाई। अगला क्या बोलता है, पार्टिकल साइज डिस्ट्रीब्यूशन का। देखिए तीसरी बार ये क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है, टाइप ऑफ सॉइल या फिर ग्रेडेशन ऑफ सॉइल, इसके बारे में हमें जानकारी देता है। अगला क्या बोल रहा है, well graded soil the coefficient of curvature must be, CC की वैल्यू कितनी होती है वेल ग्रेडेड के लिए, एक से तीन होती है सीसी की वैल्यू। सो फ्रेंड्स ये थी हमारे प्रीवियस ईयर के 2016 का पार्ट नंबर वन। आपको कैसा लगा? शिफ्ट वन था ये, वैसे आफ्टरनून में था लेकिन कोई बात नहीं, शिफ्ट वन का था। शिफ्ट टू का भी हम डिस्कस करेंगे। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, वीडियो को शेयर भी कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।